अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। जी फ्रेंड्स, ये देखें जी, मैं आज आप लोगों के साथ अपने वेट लूज़ की जो रूटीन है डेली की वो शेयर करूँगी। मैंने 82 केजी से 75 केजी इन वन मंथ में मैंने 7 केजी लूज़ किया है। कैसे किया है ये देखें गाइस, मेरा वन मंथ पहले 82 केजी वेट था जो मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो में शो किया था। अभी मेरा वेट जो है वन मंथ के बाद हो गया है 75.3 केजी। जी अल्हम्दुलिल्लाह नियरली 7 केजी मैंने लूज़ किया है। और मैंने अब आप लोगों के साथ अपनी पिछली वीडियो में भी अपनी मील्स शेयर की थी और अभी भी मैं आज आप लोगों के साथ अपनी डेली की मील्स और टाइमिंग शेयर करूँगी कि आपको क्या क्या और किस किस टाइम लेना है। जी मॉर्निंग ड्रिंक आपको साढ़े सात से साढ़े आठ के दरमियान लेनी है। ट्राई करना है, कोशिश करनी है कि जल्दी उठें और मॉर्निंग ड्रिंक जो साढ़े आठ तक आप ले लें। मॉर्निंग ड्रिंक में आपने एक लेमन का स्लाइस लेना है, हॉट वाटर लेना है, ठीक है। आपने नीम गर्म पानी नहीं लेना, हॉट वाटर लेना है और इस हॉट वाटर को आपने सिप सिप करके पीना है, ठीक है। That's it, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं, जस्ट लेमन आपने एक कप गर्म पानी में। Breakfast nine A M till ten A M, like नौ से दस के दरमियान आपने लेना है। और आज मैं ले रही हूँ दूध में ये कुछ ओट्स हैं, इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स हैं थोड़े से, एप्पल एंड ब्लूबेरी वगैरह। उसके अलावा ये किशमिश है, बहुत मज़े की है। ये एल्डी से मिलता है, जो यूके में रहते हैं लोग और बाहर की कंट्रीज़ में उन्हें पता है, एल्डी शॉप से इजीली मिल जाता है। और ये भी ओट्स हैं जो सादे हैं। इन सब का मिक्सचर बना के काफ़ी मज़े का जो है वो एक ओट्स की ये बनती है खीर टाइप, तो वो आप लोगों ने सुबह लेनी है। मैं तो ये लेती हूँ, आप अपनी चॉइस है, जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया एग भी ले सकते हैं, एग वाइट, और और भी काफ़ी चॉइसेस हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में छोड़िएगा मैसेज, तो मैं इंशाल्लाह आपको और भी ब्रेकफास्ट की जो है रेसिपीज़ वो शेयर करूँगी। जी ये देखें, ये मिल्क एंड ओट्स, ये सुबह का मेरा जो है वो नाश्ता है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये मैं पूरा एक बोल ले लेती हूँ। इसके साथ आप चाय भी जो है वो कैटल टी पी सकते हैं।
लंच। लंच आपने साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक आपने अपना लंच कर लेना है। और लंच में आज मैं बना रही हूँ ओट्स की जो है वो खिचड़ी। जी गाइस, आपने लेने हैं कुछ सब्ज़ियाँ लेनी है, प्याज लेना है, ऑयल यूज़ नहीं करना, पानी, गर्म पानी में आपने प्याज और सब्ज़ियाँ डाल देनी। फिर आपने थोड़ी देर तक इन सब्ज़ियों को गलने देना है, ठीक है। उसके बाद आपने लेने हैं ओट्स। जी, ये मेरे पास ओट्स हैं। फिर आपने ये ओट्स लेने हैं, इसके तकरीबन दो चम्मच आप लोगों ने दो बड़े चम्मच डाल देने हैं उसमें, पानी में। उसके बाद आपने लेने हैं स्पाइसेस, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी आप डालना चाहते हैं। ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ वो सारे स्पाइसेस आप डाल दें। फिर आप इसको अच्छी तरह हिलाएं। जी फ्रेंड्स, ये देखें ओट्स के दो चम्मच मैं डाल रही हूँ इसके अंदर। आ, ये मैं एक पर्सन के लिए ही बना रही हूँ अपने लिए, सो दो चम्मच काफ़ी हैं। थोड़ा सा और डाल लें अगर आप लोगों को लग रहा होगा कम है तो, बस एक बोल या एक ऐसे प्लेट बन जाए, ठीक है। थोड़ा सा मैंने और डाल दिया, डेट्स it. अभी हमने इसको अच्छी तरह पकाना है जब तक पानी बिल्कुल सूख नहीं जाता। गाइस ये बहुत मज़े का है, कभी ट्राई करके देखें, बहुत टेस्टी है। मेरा तो टेस्ट डेवलप हो गया है अब ऐसी चीज़ें खाने से, और मुझे तो अच्छी लगती हैं और ये हेल्दी भी होती हैं, ऑयल के बगैर है, जस्ट ओट्स हैं, ये जल्दी जो है वो हज़म हो जाती हैं। उसके साथ लंच में मेरा थोड़ा सा सर दर्द हो रहा था तो मैंने टी भी साथ जो है वो बना ली है, कैटल टी। मैं ज़्यादा पाकिस्तानी टी नहीं पीती, जो पक्की दूध वाली होती है वो मुझे बहुत हैवी लगती है, तो मैं ज़्यादा पानी और थोड़ा सा दूध, ये ब्रिटिश टी होती है, मैं ज़्यादा मैं यही लाइक करती हूँ। उसके साथ मैं लूँगी होममेड चटनी, ये पुदीना, सब्ज़ मिर्च, अनारदाना और ऐसी काफ़ी चीज़ें मैंने डाल के ये मैंने चटनी बनाई है घर में होममेड, और ये बहुत अच्छी मज़े की। अगर आपको रेसिपी चाहिए हो तो मुझे कमेंट्स में छोड़िएगा, मैं आपको चटनी की रेसिपी भी बताऊंगी। That's it. ये मेरा हो गया है गाइस लंच, एंड ये बहुत फीलिंग वाला है और माशाल्लाह बहुत टेस्टी भी है। आप भी ट्राई करिएगा और फिर मुझे बताइएगा।
इवनिंग ग्रीन टी, ये आप लोगों ने साढ़े चार से साढ़े पाँच के दरमियान लेनी है और इसमें क्या लेना है ये देखें। जी फ्रेंड्स, आज मैं इसमें ले रही हूँ माचा टी। ये माचा टी आपको अमेज़ोन से, ईबे से इजीली मिल जाएगी। ये बहुत बहुत टेस्टी और मज़े की ये टी होती है। बिकॉज़ मैं डिफरेंट डिफरेंट टीज़ ट्राई करती हूँ। आप लोगों के पास जो भी अवेलेबल हो आप अपने मर्ज़ी से वो टी ले सकते हैं। अभी ये माचा टी जस्ट थोड़ा सा आपने हाफ़ चम्मच माचा टी डालनी है, हॉट वाटर डालना है और इसको अच्छी तरह से आप लोगों ने मिक्स कर लेना है और ये तैयार होगी। कोई आपने शुगर यूज़ नहीं करनी गाइस। साथ आप थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लें, बहुत टू मच नहीं लेने, थोड़े से बस ले लें जैसे कि प्लेट में देख रहे हैं। डिनर डिनर आपने सात से आठ के दरमियान ले लेना है। आठ बजे के बाद आपने कुछ नहीं खाना गाइस, ओके। अगर आप लोगों ने वेट लूज़ करना है तो आठ तक आपने अपना डिनर कर लेना है। जी फ्रेंड्स, आज डिनर में बिकॉज़ सुबह भी मैंने लाइक थोड़ा हैवी खाया था और दोपहर में भी मैंने अच्छा खासा बोल भर के खाया था जो ओट्स का है, तो अभी मेरा कुछ लाइट सा लेने का मूड था, तो आज मैं बना रही हूँ कोल्ड कॉफ़ी। जी कोल्ड कॉफ़ी कैसे बनती है वो मैं आप लोगों को इजी से तरीका बताती हूँ, क्योंकि कप में लाइक चम्मच से कॉफ़ी हला हला के उससे तो मैं थक जाती हूँ, इसलिए मैं थोड़ी सी ये जो मेरा है ग्राइंडर सी मशीन है, मैं इसमें कॉफ़ी थोड़ी सी शुगर डाल के इसको अच्छी तरह से मैं ब्लेंड कर लूँगी और ये बहुत अच्छी और स्मूदी सी झाग बन जाएगी और बिल्कुल दो तीन मिनट में ये, दो मिनट में ये रेडी हो जाएगी। जी गाइस, जो लोग चम्मच से कॉफ़ी हिलाते रहते ना, मेरे से तो नहीं होता। मैंने तो ये देसी तरीका बना लिया है सीधा साधा। आप लोग भी ट्राई करिएगा, बहुत अच्छी झाग बन जाती है इसकी और बहुत अच्छे से ये ब्लेंड हो जाता है। जी फ्रेंड्स, ये वाली हॉट टी है, ये मैं अपने हस्बैंड के लिए बना रही हूँ। मैं कोल्ड कॉफ़ी पीऊँगी, तो हस्बैंड के लिए जो हॉट कॉफ़ी है, तो दूध गर्म किया है मैंने और साथ मैंने दो चम्मच कॉफ़ी के इसके अंदर मिक्स कर दिए हैं। That's it, ये मज़े की रेडी हो गई है। ये मैं उनके लिए उनको सर्व करूँगी।
बहुत नाइस कलर आया इसका माशाल्लाह से, और टेस्टी भी थी हस्बैंड के बकौल। <laughs> जी, अपने लिए मैंने ये चिया सीड को पानी में भिगो के रखा था थोड़ा सा, और दूसरी तरफ मैं ठंडा दूध लूँगी, बिल्कुल ठंडा, क्योंकि मेरा कुछ ठंडा ठंडा पीने को दिल कर रहा था आ, सोते हुए। जी, ये मैंने चिया सीड जो है जो भिगो के रखे थे वो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। इसको अच्छी तरह थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, that's it. और ये मैंने कॉफ़ी के दो तीन चम्मच डाल दिए हैं और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिया है। गाइस, हॉट जो है वो कॉफ़ी से ज़्यादा कोल्ड कॉफ़ी मुझे ज़्यादा टेस्टी लगी है। आप लोग भी ट्राई करिएगा, बहुत इजी रेसिपी है, मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। इसके बाद यही मेरा रात का जो है वो डिनर है। इससे ज़्यादा हैवी मैं नहीं खा सकती और ना मेरा मूड है। इसी इसी तरह वेट लूज़ होता है गाइस, आप भी ट्राई करिएगा। नाइट ड्रिंक 9 पीएम से 10 पीएम तक आप लोगों ने lemon grass with hot water, ठीक है, that's it. इससे ज़्यादा आप लोगों ने कुछ नहीं लेना friends. And sleep time 10 PM। अच्छे बच्चों की तरह आप लोगों ने 10 बजे सो जाना है ताकि अर्ली मॉर्निंग आप टाइम से सात साढ़े सात तक उठे। जी फ्रेंड्स, यही मेरी वन मंथ रूटीन रही है जिससे मैंने इजीली अल्हम्दुलिल्लाह 7kg वेट लूज़ कर लिया है। आप लोग भी मेरी ये डाइट फॉलो करके अपना वेट लूज़ कर सकते हैं। कमेंट्स में बताइएगा कि आप लोगों को मेरी डाइट प्लान कैसा लगा है। दुआओं में याद रखिएगा। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।